नमस्कार दोस्तों, Rudar Roses में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको रुद्र के roses दिखाने वाला हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने हाइब्रिड टी, फ्लोरीबंडा, मिनिएचर और भी कई तरह के flower लगाए हुए हैं दोस्तों। कुछ दिन पहले रुद्र की एक वीडियो आई थी जिसमें बहुत से लोगों की कुछ क्वेरीज थी, तो आज ये वीडियो बनाने का मेन मकसद है कि उन सब का जवाब दिया जाए। दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट ये सोइललेस कल्चर है जिसमें रुद्र और मैं मिलके ये roses ग्रो करते हैं। आप ये देखिए दोस्तों, ये पूरा एकदम से सिंडर है। सिंडर एक हार्ड जो कोयला होता है उसकी ये ऐश होती है। इसको हम लेके आके इसको फ़िल्टर करके इसके अंदर जो क्रिस्टल है खाली वो क्रिस्टल रखते हैं, बाकी पाउडर फॉर्म को हम निकाल के फेंक देते हैं। दोस्तों इसके साथ फिर हम टेन परसेंट वर्मी कंपोस्ट और टेन परसेंट ही इसके अंदर बोन डस्ट हम मिक्स करके और फिर इसके अंदर हम प्लांट लगा देते हैं। दोस्तों स्टार्टिंग इसकी हम सिक्स इंच पोट से करते हैं जब नया प्लांट लेते हैं। और प्लांट कहाँ से लेते हैं ये भी मैं सब्सक्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं उनका नंबर डाल दूँगा। मेरे बड़े अच्छे फ्रेंड हैं बंगाल से, मिस्टर Anubaidya. तो दोस्तों सिक्स इंच पोट में लगाने के बाद उसके बाद जैसे जैसे उसका रूट कॉयल होता जाएगा वैसे वैसे हम उसको नेक्स्ट पोट में डालते जाते हैं। ये देखिए दोस्तों अभी रुद्र स्प्रे कर रहा है। रुद्र क्या स्प्रे कर रहे हो?
रेक्सोलिन।
आज रेक्सोलिन का दिन है, ठीक है। थोड़ी देर के लिए स्प्रे रोक दो, मैं एक बार वीडियो बना देता हूँ, आप वहाँ पे जाके बैठ जाओ दो मिनट के लिए। <clears throat> दोस्तों ये अभी नवंबर का महीना चला हुआ है, आज दिवाली है, तो सबसे पहले तो दोस्तों सबको हैप्पी दिवाली। ये बहुत अच्छा समय है roses लगाने के लिए। आप अक्टूबर से लेके और मार्च तक आप दोस्तों रोज़ लगा सकते हो। दोस्तों अभी मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ जो असली है, वो है वाटर। वाटर एक मैजिक है दोस्तों। अगर आप वाटर देना सीख जाते हो तो प्लांट आपका कभी भी मरेगा नहीं, हमेशा अच्छे तरीके से ग्रो करता रहेगा। बहुत से लोगों ने ये पूछा है उस वीडियो के अंदर, हमारे प्लांट सूख जाते हैं, हमारे प्लांट मर जाते हैं। उनको वाटर की नॉलेज नहीं होती। दूसरी बात, उनका जो मीडिया होता है वो पोरस नहीं होता।
आप चाहे सिंडर में ग्रो करो, चाहे आप सोयल के अंदर ग्रो करो, उसके अंदर वो मीडिया आपका पोरस होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका ड्रेनेज ठीक नहीं है तो उसके अंदर रूट सिस्टम अच्छे से डेवलप नहीं होगा, उसमें एरिएशन नहीं होगा, तो रूट अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएंगी। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा आपका ड्रेनेज कैसा है, आपका मीडिया कैसा है। तो इसमें दोस्तों वाटर स्प्रे जो है, सुबह और शाम वाटर स्प्रे इसमें चलता है। और गर्मियों के अंदर रूट जोन के अंदर गर्मियों में पाँच से लेके छः बार हम इसमें वाटरिंग करते हैं। ड्रिप से भी करते हैं और मैनुअली भी करते हैं। ये देखिए हमने पूरा ड्रिप का जो पाइप लगाया हुआ है, ये देखिए ये पूरा ड्रिप का है। अभी हमने इसकी ड्रिप खोली हुई है, ये मेन लाइन है। जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होंगी तो गर्मियों में हम दोबारा इस ड्रिप को लगा देंगे। वाटर स्प्रे सुबह और शाम चलता है। जैसे जैसे हमारा टेम्परेचर डाउन आएगा, सर्दियाँ आएंगी, सर्दियाँ आएंगी तो वाटर की क्वांटिटी भी इसमें कम हो जाती है फिर, क्योंकि टेम्परेचर कम होगा तो वाटर भी कम लगेगा। दोस्तों बहुत से लोगों ने बोला कि इसके अंदर मतलब बहुत सी डिजीज़ आ जाती हैं, जैसे आप उसका कुछ बताइए। दोस्तों ज़्यादातर इसके अंदर थ्रिप्स माइट और फंगस ये ये अटैक ज़्यादा करते हैं इसमें। अब जैसे थ्रिप्स है, थ्रिप्स के लिए मैं आपको कुछ, ये देखिए ये थ्रिप्स के है, इस ये लिजेंटा है बायर कंपनी का, इसको मैं और कॉन्फिडोर को ये मैं थ्रिप्स में चलाता हूँ। अगर मान के चलो स्टार्टिंग में आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप कॉन्फिडोर यूज़ कीजिए। ये आपका 10 एम एल पर 15 लीटर वाटर के अंदर डाइल्यूट करके स्प्रे करना है। अगर इससे भी आपका थ्रिप्स कंट्रोल नहीं हो रहा है तो फिर आप उसमें लिजेंटा का स्प्रे कीजिए। लिजेंटा का कंपोजिशन है इमिडाक्लोप्राइड प्लस फिप्रोनिल। ये किसी भी तरीके का आ, आपका थ्रिप्स है तो उसको ये नहीं छोड़ता। रही बात माइट की, माइट में दोस्तों मैं सिर्फ दो एप्लीकेशन करता हूँ साल के अंदर ओबेरोन, और इसी से मेरा कंट्रोल रहता है। प्लस जो फंगस है, फंगस के लिए दोस्तों मैं ये देखिए ये एमिस्टर टॉप है, एमिस्टर टॉप और साथ में मैं ये देखिए ये ड्यू पॉइंट का इक्वेशन प्रो है, मैं ये यूज़ करता हूँ। माइक्रो न्यूट्रेंट में मैं, मैं रेक्सोलिन सी एक्स के यूज़ करता हूँ। ये सबसे अच्छा माइक्रो न्यूट्रेंट है, आप भी इसको कीजिए। पूरे इंडिया में मेरे हिसाब से, मेरे अनुसार इससे बड़ा कोई माइक्रो न्यूट्रेंट नहीं है। और इन सब दवाइयों के साथ आप जब भी स्प्रे करते हैं तो आप बायोविटा ज़रूर ऐड कर लीजिए। ये प्लांट में जो केमिकल रिएक्शन है ये उसको रोकता है।
ये देखिए दोस्तों दोस्तों सर्दी के टाइम में ऑर्गेनिक फूड जो रहता है मैं जो देता हूँ, सरसों की खली और चावल की मांड मैं इसके अंदर देता हूँ। और बाकी जो इन ऑर्गेनिक है उसमें उसमें मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसके अंदर जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी है, मैग्नीशियम सल्फेट है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी आप लीजिए फाइव ग्राम और टू ग्राम आप लीजिए इसके अंदर आपका मैग्नीशियम सल्फेट। मैग्नीशियम सल्फेट इन दोनों को मिला के साथ में एक आप एक ग्राम रेक्सोलिन सी एक्स के उसमें ऐड कर लो। ऐसा करने से ये आपका तकरीबन आठ ग्राम बनता है और आठ ग्राम हफ्ते में मैं सिर्फ दो प्लांट में ये चार ग्राम पर प्लांट के हिसाब से मैं दे देता हूँ। उसके बाद ये मेरा रिज़ल्ट है। इसके अलावा मैं कुछ भी अलग से नहीं करता। उसी में मेरे प्लांट बड़े अच्छे ग्रो कर हो रहे हैं इस टाइम। प्रूनिंग दोस्तों, मैंने प्रूनिंग ये एक अक्टूबर को की थी और आज दिवाली है, आज पूरे 45 डेज़ के करीब करीब हो गए हैं। और ये देखिए मेरी छत जो है पूरी फूलों से भरी हुई है दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए। तो दोस्तों मैं अन्नू वैद्या का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में मैं डाल दूंगा, आप परचेज़ करना चाहे तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। ये कुछ मैंने अभी कुछ न्यू roses परचेज किए हैं अन्नू वैद्य से। ये अभी तकरीबन तकरीबन ये दो से लेके तीन महीने के हैं। ये देखिए, ये एक मेरा फेवरेट प्लांट है, जापानीज़ प्लांट है, ये युगरी है। अभी तो ये ये देखिए इसका सेंटर जो है पूरा एकदम से फट गया है, क्योंकि टेम्परेचर प्रूनिंग के बाद एकदम से बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट कर गया था। एक ये देखिए दोस्तों, ये मिनिएचर रोज़ मेरे को बड़ा प्यारा लगता है। ये देखिए, कुछ एक वैरायटी ये भी है, देखिए आप, येलो येलो कलर मेरा बहुत सबसे फेवरेट कलर है दोस्तों। ये पिंक है, एक येलो आप वो देखिए। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा एक्सटेंडेड रोज़ है जो मैंने खुद ग्राफ्ट किया था।
आपकी बार टेम्परेचर फ्लैक्चुएट होने के कारण ये ब्लाइंड शूट इसने ज़्यादा मार दिए, लेकिन इसकी मैंने रीप्रूनिंग की। रीप्रूनिंग के बाद अब इसने दोबारा से ग्रोथ लेनी स्टार्ट कर दिया है और उम्मीद करता हूँ कि दिसंबर के महीने में इस पर बहुत अच्छी फ्लावरिंग होने वाली है। एक स्टैंडर्ड रोज़ और भी है, ये देखिए मैंने खुद ग्राफ्ट किया है। तकरीबन इसकी हाइट साढ़े छः फुट से लेकर सात फीट के करीब तक ये जा चुका है। इसको मैं एक मल्टी ग्राफ्टिंग इस पर मैं करूँगा। एक ग्राफ्टिंग और मैंने इस पर की हुई है, अभी तीन चार दिन पहले ही मैंने इस पर ग्राफ्टिंग की थी। ये, ये देखिए दोस्तों, मैं आपको कुछ वैरायटियाँ थोड़ी सजेस्ट कर देता हूँ जिसमें खूब सारी फ्लावरिंग होती है। ये देखिए, ये मिनिएचर है, लिटिल ब्लॉसम इसका नाम है। बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, प्लांट की ग्रोथ हैबिट भी बहुत अच्छी है। ये देखिए, ये है मोनालिजा, मेरा बहुत फेवरेट प्लांट है, इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। एक ये देखिए येलो कलर, ये मेरे को बड़ा अच्छा लगता है, बिल्कुल एकदम से रोज़ तो लगता नहीं है, ये गेंदे की तरह है। जब इसकी शेप आती है आप देखिए बिल्कुल गेंदे की तरह लग रहा है। और ये कलर फेड होने के बाद भी देखो जैसे वाइट कलर का गेंदा flower होता है वैसे मैरीगोल्ड की तरह। ये देखिए कितना प्यारा है ये। ये है सनसेट सेलिब्रेशन, ये बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, ज़्यादा आपको इस पर केयर करने की ज़रूरत नहीं है। आप ये सनसेट सेलिब्रेशन भी आप परचेज कर सकते हैं। ये देखिए एक ये प्लांट है दोस्तों, ये है बुगाटी, ये भी बड़ा अच्छा है, फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा करता है। एक आप ये देखिए वाइट कलर का, ये देखिए ये जे एन विश्वास है, ये अभी मैंने तकरीबन इसी एक साल का है, इस पे भी फ्लावरिंग ठीक ठाक है। ये देखिए ये है नारंगा, इस पे भी दोस्तों बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग आती है, आप नारंगा लीजिए। इसके बाद ये देखिए ये है सदाबहार, ये भी बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। मैं ज़्यादा कुछ इसके अंदर देखभाल करता नहीं इन प्लांट के अंदर, फिर भी ये बहुत अच्छे तरीके से ग्रो होते रहते हैं। ये है तिनाके, ये देखिए, ये बोरा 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 बोरा, ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग ये भी करता है। ये देखिए, ये मेरा ये ग्रेट स्कॉट दोस्तों, इसने तकरीबन तकरीबन 125 के करीब अब की बार इसने फ्लावरिंग दी है। अब इस पे कुछ flower, इसका थोड़ा बैलेंस ख़राब हो गया था, flower कुछ सूखते भी गए, नए नए भी आ रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस चैनल को प्लीज़ Subscribe कीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो Like कीजिए और शेयर कीजिए।